ओम। मित्रों, भारत को लैंड ऑफ सीकर्स कहा जाता है। क्या आप भी उन सीकर्स में से एक हैं? क्या आप भी मॉडर्न physics की अनसुलझी समस्याओं का समाधान ढूंढ रहे हैं? क्या आप भी सृष्टि उत्पत्ति और उसके संचालन के वैदिक वैज्ञानिक रहस्यों को समझना चाहते हैं? यदि हां, तो आइए आप भी मेरे साथ वैदिक भौतिकी के एक विद्यार्थी बन जाइए। वैदिक भौतिकी मूलतः वैदिक विज्ञान ही है। अब हम इन दो शब्दों पर विचार करते हैं, वैदिक भौतिकी ही क्यों? ये बायोलॉजी भी हो सकती थी, केमिस्ट्री भी हो सकती है, भौतिकी ही क्यों? इसको इस उदाहरण से समझते हैं। उदाहरण लेते हैं हमारे शरीर का। हमारे शरीर के जो बिल्डिंग ब्लॉक्स होते हैं उन्हें सेल कहा जाता है। सेल्स और टिश्यूज की जब हम बात करते हैं तो वहां बायोलॉजी के नियम काम करते हैं। उससे यदि हम सूक्ष्म स्तर पर जाते हैं तो एटम्स और मॉलिक्यूल्स के बीच केमिस्ट्री के नियम काम करते हैं। यदि हम उससे भी सूक्ष्म स्तर पर जाएं तो atoms, quarks, neutrons, electrons, protons इत्यादि के बीच physics के नियम ही काम करते हैं। दूसरी ओर जब हम सबसे स्थूलतम स्तर की बात करते हैं, जैसे ग्रह, उपग्रह, गैलेक्सी इत्यादि, तो वहां भी ग्रेविटेशनल फोर्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स आदि भौतिकी के नियम ही काम करते हैं। तो सूक्ष्म स्तर पर भी और स्थूल स्तर पर भी सृष्टि को जानने के लिए हमें भौतिकी के नियमों को जानना बहुत अनिवार्य हो जाता है। अब ये विचारते हैं कि ये भौतिकी वैदिक ही क्यों? क्योंकि जो भी हम जानते हैं, समझते हैं, पढ़ते हैं, उस ज्ञान का स्रोत या तो हमारे शिक्षक होते हैं जो हमें स्कूलों में पढ़ाते हैं, या पुस्तकें होती हैं। पुस्तकों को लिखने वाले लेखक, उनके ज्ञान का स्रोत क्या होता है? हमारे शिक्षकों के शिक्षक कौन हैं? यदि हम इस श्रृंखला में पीछे जाते जाएं तो हमें यह जानने को मिलेगा कि ज्ञान का मूल स्रोत हमारे वेद ही हैं। इसका प्रमाण समय-समय पर देश विदेश के अनेक महान वैज्ञानिकों ने दिया है कि कैसे उन्हें और अन्य वैज्ञानिकों को वैदिक और आर्ष ग्रंथों से आविष्कार करने की प्रेरणा मिली। ईश्वर कृत वेदों को समझने के लिए महर्षि ब्रह्मा जी से लेकर महर्षि दयानंद जी पर्यंत अनेक महर्षियों ने अनेक महान ग्रंथ लिखे, जैसे कि निघंटु, दर्शन, उपनिषद, अष्टाध्यायी आदि।
इनमें से बहुत से ग्रंथ तो नष्ट हो गए। बहुत से ग्रंथों में भाष्यकारों ने भाष्य करने में कहीं-कहीं भूलें भी करी और बहुत से ग्रंथों में मिलावट भी हुई। इन आर्ष ग्रंथों में से अत्यंत महत्वपूर्ण ब्राह्मण ग्रंथों को माना जाता है। ब्राह्मण ग्रंथ ऐसे महर्षिकृत ग्रंथ होते हैं जो वेदों की व्याख्या करते हैं। इन ब्राह्मण ग्रंथों में से ऋग्वेद के महर्षि ऐत्रेय महिदास जी द्वारा कृत ऐत्रेय ब्राह्मण को सबसे प्राचीन माना जाता है, जो लगभग सात हज़ार वर्षों पुराना है। ऐत्रेय ब्राह्मण में समझाया गया है कि वेद मंत्रों का प्रभाव सृष्टि पर क्या पड़ता है, उनकी कार्यशैली क्या होती है और वेद मंत्रों से सृष्टि उत्पत्ति कैसे होती है। इसीलिए सृष्टि को समझने के लिए और वेदों को समझने के लिए ऐत्रेय ब्राह्मण को समझना बहुत आवश्यक हो जाता है। आज हमारा ये सौभाग्य है कि पूज्य Acharya Agnivrat नैष्ठिक जी ने अपनी सात्विक जीवन शैली, ऊहा, योग, ध्यान के बल पर संसार में पहली बार Vaidic Physics के नाम से हम सबके समक्ष ऐतरेय ब्राह्मण का वैज्ञानिक भाष्य प्रस्तुत किया है, जिसका नाम Ved vigyan alok है और जिसका विमोचन महामहिम उपराष्ट्रपति श्री वेंकैया नायडू जी ने 2018 में किया था। आगामी वीडियोस में हम वैदिक भौतिकी के इसी विज्ञान के हर छोटे बड़े विषय पर संक्षिप्त चर्चाएँ करेंगे। यदि आपको विस्तृत जानकारी चाहिए तो आप हमारे parent YouTube channel Vaidic physics पर जाकर आचार्य जी की वीडियोस भी देख सकते हैं। और आप आचार्य जी का लिखा हुआ ग्रंथ Ved vigyan alok भी मंगाकर पढ़ सकते हैं। यदि आपको Ved vigyan alok पढ़कर समझने में कुछ कठिनाई आए तो आप विशाल आर्य जी द्वारा लिखित Ved vigyan alok की एक सारांश रूपी पुस्तक, जिसका नाम परिचय वैदिक भौतिकी है, उसको भी मंगाकर पढ़ सकते हैं। ये इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषा में है। इस चैनल पर हमारे छोटे-छोटे वीडियोस का लक्ष्य होगा आप सभी तक कम समय में सरल भाषा में अधिक मीनिंगफुल कंटेंट पहुंचाना। यदि आपको हमारा कार्य सार्थक लगे, भारत की प्रगति के लिए आवश्यक लगे, तो आप हमारे parent YouTube channel Vaidic physics को आर्थिक सहयोग भी कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब मन में प्रश्न उठ सकता है कि हम वैदिक भौतिकी क्यों पढ़ें, इसको समझना क्यों आवश्यक है? हमारा जीवन तो पहले से ही चल रहा है और हम सब अपने अपने कार्यों में पहले से व्यस्त हैं, मस्त हैं। वैदिक भौतिकी को पढ़ने का कारण यह है कि जो भी मनुष्य पदार्थ विद्या, यानी जिसको आजकल science भी कहते हैं, और आध्यात्म विद्या जिसको धर्म भी कहा जाता है, इन दोनों को साथ साथ जानता है, वही मनुष्य पदार्थ विद्या के समुचित और सर्वहितकारी उपयोग द्वारा तथा शरीर और जगत के नश्वर होने के ज्ञान द्वारा मृत्यु भय और अन्य सभी दुखों को पार करके यथार्थ अध्यात्म विज्ञान द्वारा मुक्ति रूप परमानंद को प्राप्त होता है। इसका अर्थ यह है कि यदि हम अपना धर्म निभाना चाहें, अपने कर्तव्य निभाना चाहें, चाहे हम किसी का परोपकार करना चाहें, अपने सुख के लिए हम सृष्टि का सही तरीकों से उपभोग करना चाहें, तो भी हमें सृष्टि विज्ञान अथवा वैदिक भौतिकी को समझना होगा। वैदिक भौतिकी को समझकर हम अच्छी टेक्नोलॉजी बना पाएंगे जो इको फ्रेंडली हो, जो प्रदूषण ना करे, जो इस सृष्टि को दुष्प्रभाव ना पहुंचाए। जब हम सृष्टि को ही नहीं समझेंगे तो लॉज ऑफ नेचर को कैसे समझेंगे? और जब हम लॉज ऑफ नेचर को पूरी तरह से नहीं समझेंगे तो इको फ्रेंडली टेक्नोलॉजी कैसे बना पाएंगे? आज अनफॉर्चुनेटली यही समस्या है। प्रोडक्ट्स बनाने की होड़ में, पैसा कमाने की होड़ में हमने सृष्टि को ठीक से समझने के लिए आवश्यक धैर्य के साथ प्रयास नहीं किए और आधी अधूरी जानकारी से हमने ऐसी हार्मफुल टेक्नोलॉजी बना दी जिसका दुष्प्रभाव आज हम सबके समक्ष है। आज हम मनुष्यों को इतने सारे दुख हैं, कोई ना कोई मनुष्य किसी ना किसी दुख से पीड़ित है। ये दुख मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। सर्वप्रथम आदिदैविक दुख, जो मुख्यतः प्राकृतिक आपदाओं के कारण आते हैं, जिनका कारण भी यदि हम विचारें तो हम मनुष्यों ने जो सृष्टि के साथ खिलवाड़ किया अब तक, वही कारण है। दूसरा दुख आदिक भौतिक प्रकार का। ये दुख हमें मुख्यतः प्राणियों से मिलते हैं, जिनके कारण ईर्ष्या, द्वेष, लोभ इत्यादि होते हैं। तीसरा आध्यात्मिक दुख, जो हमें अनेक प्रकार के शारीरिक और मानसिक रोगों के कारण होता है। इसके पीछे कारण भी हमारी अवैदिक जीवन शैली होती है। यदि हमें इन सारे दुखों से पार पाना है तो उसके लिए भी हमें वैदिक भौतिकी को समझना ही होगा।
यदि हम केवल अपने बारे में सोचें तो हमें अपनी मुक्ति के लिए भी सृष्टि विज्ञान को समझना होगा। इसलिए आइए, यदि आपको हमारा प्रयास अच्छा लगे तो इस लर्निंग जर्नी में हमारे साथ आ जाइए और आपका समर्थन आपके आशीर्वाद के रूप में हमें देते रहिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और करवाइए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय मां वेद भारती।